बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। Mansha BIOS tutorial में आप सबको खुशामदीद। आज का हमारा जो टॉपिक है वो बड़ा ही इंपॉर्टेंट है विद रेफरेंस टू NMDCAT, और इसमें से जो MCQs बनेंगे और जो क्रिटिकल पॉइंट्स हैं वो आज हम डिस्कस करेंगे। female menstrual cycle और oogenesis और जो और जो ओवरी की स्ट्रक्चर है वो हम पढ़ेंगे। तो फर्स्ट ऑफ ऑल हम देख लेते हैं एक ओवरव्यू बना के कि जो female menstrual cycle है उसमें होता क्या है। बेसिकली जो भी फीमेल है प्यूबर्टी की एज को पहुंचती है उस वक्त उसकी बॉडी के अंदर स्पेशली जो reproductive system है उसमें ख़ास चेंज आता है, और ये चेंज जो है ये ल्यूनर चेंज के मुताबिक है, यानी कि जो चांद है पहले दिन से लेके तीसवें दिन तक थोड़ा सा बढ़ता रहता है, चौदहवें दिन पूरा जोबन पे होता है, इसी तरह से फिर ढलना शुरू हो जाता है और तकरीबन अट्ठाईस से तीस दिनों के बाद चांद जो है वो बिल्कुल ढल जाता है और नेक्स्ट मंथ इसी तरह से वो अपना साइकिल कंप्लीट करता है। तो फीमेल रिप्रोडक्टिव साइकिल या मेंस्ट्रुअल साइकिल को या monthly cycle को हम उसी चांद के साथ तशबीह देते हैं कि उसी तरह से उन्हीं दिनों में ये भी फीमेल का reproductive system जो है इसमें ख़ास किस्म का चेंज आता है। फोर्टीन्थ डे जो है वो ओव्यूलेशन डे होता है, उस वक्त फीमेल अपने reproductive system यानी कि ओवरी में से एक एग रिलीज़ करती है और अगर वो फर्टिलाइज़ हो जाए तो फिर नाइन मंथ के लिए प्रेगनेंसी मेंटेन की जाती है यूट्रस के अंदर। अगर वो फर्टिलाइज एग ना हो तो फिर अगले दिनों में जो यूट्रस ने तैयारी की होती है वो शेड ऑफ हो जाती है, यानी कि मंथ के एंड के ऊपर जो यूट्रस है उसकी वेस्कुलराइजेशन है वो शेड ऑफ होती है और ब्लीडिंग होती है, जिसको हम कहते हैं मेंस्ट्रुएशन। तो नॉर्मली यहाँ पर हम डायग्रामेटिकली पहले देखेंगे जो ओवरी है ये बड़ी सी हमने बनाई है, ओवरी के अंदर जो भी चीज़ें हैं ये बाद में हम डिस्कस करते हैं। जो भी फीमेल होती है जब वो माँ के पेट में होती है उसी वक्त उस फीमेल की ओवरी के अंदर यानी कि फीटल ओवरी के अंदर बहुत सारे छोटे छोटे फोलिकुलर सेल्स होते हैं जिन्होंने बाद में प्रॉपर एग की डेवलपमेंट करनी है। तो उन फोलिकुलर सेल्स के अंदर इमेच्योर फॉर्म में आप कह सकते हैं ओगोनिया होते हैं। ये देखें, ये बहुत सारे हमने सेल्स बनाए हैं, तो ये फोलिकुलर सेल्स हैं, रेड कलर ऊपर और उसके अंदर जो है ग्रीन कलर में ये आप कह लें ओगोनिया हैं, वो इमेच्योर सेल्स हैं। तो माँ के पेट में जो फीमेल बेबी है वो जब होती है तो उसकी ओवरी में ये ऑलरेडी बन चुके होते हैं।
जब उसकी बर्थ होती है उस फीमेल बेबी गर्ल की, तो इसका मतलब है कि उसकी बर्थ के दौरान वो जो ओवरी है वो तकरीबन सीज़ हो जाती है या रिप्रोडक्टिव जो सिस्टम है वो इनएक्टिव रहता है। और कब ये एक्टिव होगा? जब प्यूबर्टी की एज पहुंचेगी। तो ये नॉर्मली हर इलाके में वेरी करता है। टेन से फोर्टीन ईयर्स की जो फीमेल है वो प्यूबर्टी को पहुंच जाती है। और प्यूबर्टी का साइन यही है कि फ़ीमेल में मेंस्ट्रुएशन आना या पहला जो monthly cycle है वो जैसे ही स्टार्ट हो जाता है तो हम कहते हैं फ़ीमेल प्यूबर्टी की एज को पहुंच गई है। तो सिंपल आप कह लें जो प्यूबर्टी की एज को जब वो फीमेल पहुंचेगी तो उसमें जो मेंस्ट्रुअल साइकिल स्टार्ट होगा उसमें मेन चेंज क्या होगा। तो टेन टू फोर्टीन ईयर की एक फ़ीमेल है अगर, तो उसकी ओवरी में कौन सा चेंज आ रहा है ये हम देखने लगे। हाइपोथैलेमस फीमेल में एक्सटर्नल स्टिमुलाई भी लेता है, उसके नतीजे में गोनेडोट्रॉफिक रिलीजिंग हार्मोन सिक्रेट करता है, यानी कि एंटीरियर पिट्यूटरी को हुक्म देता है अपने हार्मोन सिक्रेट करने के लिए। और ये हार्मोन सिक्रेट करेगा सबसे पहले एफएसएच। ये जो एफएसएच हार्मोन है ये बेसिकली जाएंगे ओवरी के अंदर, और एफएसएच का मतलब है फोलिकल स्टिमुलेटिंग हार्मोन, यानी कि ये ऐसा हार्मोन है जो ओवरी के अंदर पड़े पहले से ही बिफोर बर्थ जो फोलिकुलर सेल्स हैं उनको जाके इसने स्टिमुलेट करना है। जब ये स्टिमुलेट हो जाएंगे इसकी वजह से बहुत सारे फोलिकुलर सेल जो हैं वो डेवलप होना शुरू हो जाएंगे, और उन बहुत सारे फोलिकुलर सेल्स में से कोई एक चुना जाएगा जिसने कंप्लीट और मैच्योर एग बनना है। बाकी जो सारे हैं वो फोलिकुलर एट्रीजिया के ज़रिए से डीजनरेट हो जाते हैं, या सिंपल आप कह लें उनकी डेथ हो जाती है, उनकी ज़रूरत नहीं है, बहुत ज़्यादा एग रिलीज़ नहीं करने। फीमेल में मंथली एक ही एग रिलीज़ होना है, तो उस एक एग के बनाने के लिए जो फोलिकुलर सेल्स बाकी हैं वो डीजनरेट हो जाते हैं। तो एफएसएच इसकी वजह से फोलिकल स्टिमुलेट हुए, फोलिकल स्टिमुलेट होके प्राइमरी फोलिकल की फॉर्म में आए। अब ये प्राइमरी फोलिकल्स जो हैं ये बाद में ग्रो करते हैं, इनमें से कोई एक जो है साइज़ में बड़ा हो जाता है जो कि ग्रोइंग फोलिकल्स कहलाता है। ये फोलिकल बढ़ता रहता है, बढ़ता रहता है और इसके अंदर एग भी बनता रहता है जिसने मैच्योर ओवम, मैच्योर एग बनना है। ऊपर ये फोलिकुलर सेल्स हैं और इसके अंदर मेन एग सेल है। फोलिकल्स का मतलब ही थैली है, वेजिकुलर फॉर्म में ये थैली है जिसके अंदर इनक्लोज्ड एग है। अब इसकी मैच्योरेशन हो रही है और मैच्योरेशन होने के बाद ये फोलिकल क्या कहलाएगा, मैच्योर फोलिकल। जैसे ही ये फोलिकल मैच्योर फोलिकल में चेंज होगा, प्राइमरी या ग्रोइंग से आगे मैच्योर में चेंज होगा, तो इससे एक हार्मोन सिक्रेट होगा जिसको हम कहते हैं एस्ट्रोजन, और ये हार्मोन यहाँ से सिक्रेट होके यूट्रस के पास आएगा, एस्ट्रोजन।
यूट्रस के पास आएगा और ये यूट्रस की जो इनर लाइनिंग है उसको वैस्कुलराइज करना शुरू कर देगा, यानी कि इसे प्रिपेयर करेगा कि अगर ये एग बाहर आ गया ओव्यूलेशन के बाद और फर्टिलाइज हो गया तो आपको नाइन्थ मंथ के लिए यहाँ पर उसे रखना पड़ेगा। That's why अपनी तैयारी कर लो। यूट्रस को एक मैसेज देने के लिए ये आप कह लें हार्मोन है। एक तो ये इसका काम है। दूसरा इसका काम क्या है, ये फोलिकल स्टिमुलेटिंग हार्मोन को जाके इनहिबिट करवा देगी, इसकी सिक्रीशन को इनहिबिट करवा देगी। That's why हम कहते हैं कि एस्ट्रोजन का नेगेटिव फीडबैक एक मैकेनिज्म है, यानी कि एफएसएच की सिक्रीशन की वजह से एस्ट्रोजन प्रोड्यूस होगा यहाँ पर और वही एस्ट्रोजन जाके एफएसएच की सिक्रीशन को स्टॉप करवा देगा। जब एफएसएच की सिक्रीशन स्टॉप हो जाएगी और दूसरी तरफ से ये फोलिकुलर सेल्स फुली डेवलप हो जाएगा और उसके अंदर एग भी फुली बन जाएगा, तो इसका मतलब है इस, इस एंटीरियर पिट्यूटरी से फिर एक और हार्मोन सिक्रीट होगा जिसका नाम है एलएच, ल्यूटिनाइजिंग हार्मोन। एलएच क्या करेगा, एलएच यहाँ वापस ओवरी में आएगा और ओवरी में आके ये जो मैच्योर एग है इसको ओवरी से निकाल देगा, और जब ये ओवरी से निकल जाएगा तो इस प्रोसेस को हम कहेंगे ओव्यूलेशन। ओव्यूलेशन हो गई, यानी कि एग बाहर आ गया और उसके साथ कुछ प्रोटेक्टिव सेल्स, कुछ वो रेड कलर से हमने फॉलिकुलर सेल्स बनाए हैं, वो फॉलिकुलर सेल्स भी हैं ऊपर, लेकिन मेनली फॉलिकुलर सेल्स इधर ही रह गए हैं और वो फॉलिकुलर सेल्स क्या कहलाएंगे, एम्प्टी फॉलिकल्स। अब एलएच की वजह से एक तो ओव्यूलेशन हुई है, दूसरा ये जो फॉलिकुलर सेल्स हैं ये ग्लैंडुलर फॉर्म में चेंज हो जाएंगे। ग्लैंडुलर फॉर्म में कैसे चेंज होंगे, येलो इन कलर हो जाएंगे। येलोइश इसकी अपीयरेंस के बाद ये एक ख़ास किस्म का हार्मोन सिक्रेट करेंगे जिस हार्मोन को हम कहते हैं प्रोजेस्टेरोन। और प्रोजेस्टेरोन जो सबसे इम्पॉर्टेंट और मेन हार्मोन है फीमेल reproductive cycle में या प्रेगनेंसी के अंदर। <clears throat> अब ये क्या करेगा, प्रोजेस्टेरोन एस्ट्रोजन का काम संभालेगा। इस प्रोजेस्टेरोन ने अब आके यूट्रस को मज़ीद वैस्कुलराइज करवाना है, इसकी इनर जो दीवारें हैं इसको थिक करना है, इसमें न्यू ब्लड वेजल्स बनेंगी, इसमें जो खुराक है वो जमा होगी ग्लाइकोजन की फॉर्म में। और ये खुराक जमा क्यों हो रही है, क्योंकि यूट्रस अपने आप को तैयार कर रही है। किसके लिए, वो जो एग रिलीज़ हुआ है वो फर्टिलाइज़ भी हो सकता है। अगर वो फर्टिलाइज़ हो गया तो यहीं पे आके इम्प्लांट होगा। तो इसलिए ये प्रोजेस-, प्रोजेस्टेरोन इस यूट्रस को पहले से तैयार करवा रहा है, पहले से मैसेज दे रहा है कि उधर से एग आ रहा है, उससे पहले अपने आप को तैयार कर लो। तो यहाँ पर साइक्लिकल एक्टिविटी ये होगी कि अगर, अ, एग रिलीज़ होने के बाद एक से दो दिन वो वेट करेगा, अगर इस एग को स्पर्म नहीं मिला।
अगर इस एग ने स्पर्म के साथ फर्टिलाइज नहीं होना तो फिर क्या होगा, एक तो एग भी डिजनरेट हो जाएगा, ख़त्म हो जाएगा, डेड हो जाएगा। दूसरा, ये पिछली ज-, जो ओवरी के अंदर कॉर्पस ल्यूटियम बना था जिसकी वजह से प्रोजेस्टेरोन यूट्रस को भी तैयार कर रही थी, ये डीजनरेट होना शुरू हो जाएगा, कार्पस ल्यूटियम ख़त्म होना शुरू हो जाएगा, श्रिंक होना शुरू हो जाएगा, जिसकी वजह से प्रोजेस्टेरोन का लेवल कम हो जाएगा। That's why यहाँ पर यूट्रस को वो मैसेज जो जा रहा था जिसकी वजह से ये यूट्रस तैयारी कर रही थी, वो मैसेज नहीं जाएगा। यूट्रस समझ जाएगी कि अब एग जो है वो हम मेरे पास नहीं आएगा, ना ही वो फर्टिलाइज होगा, तो जो मैंने तैयारी की है इसका कोई फ़ायदा नहीं है। तो इसका मतलब है यूट्रस अपनी ये जो वैस्कुलराइजेशन है इसे शेड ऑफ करेगी। ये एंडोमेट्रियल लाइनिंग जो सबसे इनर लाइनिंग है जो इसने तैयारी की है, ये सारी की सारी शेड ऑफ हो जाएगी और शेड ऑफ होके इसकी वजह से ब्लीडिंग होगी। उस ब्लीडिंग को हम कहते हैं मेंस्ट्रुएशन, और वो तीन से पाँच दिन रहती है और उस मेंस्ट्रुएशन के फ़ौरन बाद नेक्स्ट मंथ स्टार्ट हो जाएगा। इसी तरह से नेक्स्ट मंथ के अंदर फिर एफ एस एच सिक्रीट होगा, फिर फॉलिकल स्टिमुलेट होंगे, फिर एग जो है वो डेवलप होगा, एल एच जो है ये इस एग को रिलीज़ करेगा, इस रिलीज़ होने की वजह से कार्पस ल्यूटियम बनेगा, प्रोजेस्टेरोन सिक्रीट होगा, यूट्रस को वैस्कुलराइज करवाएगा। यूट्रस को जब फर्टिलाइज एग नहीं मिलेगा तो ये वैस्कुलराइजेशन या जो इसने मटेरियल जमा किया है वो सारा शेड ऑफ हो जाएगा और दोबारा से मेंस्ट्रुएशन स्टार्ट हो जाएगी। ये था एक बेसिक ओवरव्यू। अब हम टेक्निकली बात करते हैं कि oogenesis होती कैसे है, इस ओवरी के अंदर एग बनता कैसे है, और उसके बाद female menstrual cycle में जो मेन पॉइंट्स हैं उनको हम डिस्कस करते हैं। तो first of all oogenesis, egg की फॉर्मेशन को हम oogenesis कहते हैं या हम इसे गैमीटोजेनेसिस का एक स्टेप भी कह सकते हैं। गैमीटोजेनेसिस में स्पर्मेटोजेनेसिस है और दूसरा oogenesis है, स्पर्म की फॉर्मेशन एंड then egg की फॉर्मेशन। तो बहुत सारे हमने कहा फीमेल जो फीटल ओवरी है उसके अंदर ओगोनियम होते हैं। माँ के पेट में जब वो बच्ची है उसमें बहुत सारे ओगोनियम हैं जो कि डाइप्लॉइड इन नेचर हैं, और ये diploid in nature before birth ही ये माइटोसिस के ज़रिए से ग्रो होते रहते हैं और ये डबल होते रहते हैं, बहुत ज़्यादा ये लाखों की सूरत में मौजूद होंगे। और उसके बाद इसकी जस्ट आफ्टर बर्थ इसकी मियोसिस स्टार्ट हो जाएगी या बिफोर बर्थ ही मियोसिस जो है वो स्टार्ट हो जाएगी और प्राइमरी ओसाइट तक ये बनेगा पहले माइटोसिस के ज़रिए से, और प्राइमरी ओसाइट की जब मियोसिस होगी तो ये प्रोफेज़ वन तक स्टॉप हो जाएगी। प्रोफेज़ वन के बाद मियोसिस आगे कैरी नहीं होगी। यानी कि सीक्वेंस से अगर हम देखें, फीमेल ओवरी के अंदर फीटल ओवरी में बहुत सारे ओगोनियम हैं, वो डिवाइड होते रहते हैं माइटोसिस से और वो नंबर में बढ़ते रहते हैं टू एन ही, और ये बिफोर बर्थ ही अपनी मियोसिस स्टार्ट कर देते हैं और प्राइमरी ओसाइट जो है ये प्रोफेज़ वन तक मियोसिस स्टॉप कर देते हैं। उसके बाद जब बर्थ होती है, चाइल्डहुड में ये बिल्कुल इनएक्टिव रहेगी ओवरी। जैसे ही प्यूबर्टी की एज को पहुंचेगी फीमेल, तो वो प्राइमरी ओसाइट जो कि प्रोफेज वन तक स्टॉप हुए थे, वो प्राइमरी ओसाइट किस में चेंज हो जाएंगे, सेकेंडरी ओसाइट में। तो आप कह सकते हैं मियोसिस वन जो है ऑलमोस्ट यहाँ पर डन हो जाएगी, मियोसिस वन। इसकी वजह से क्या होगा, एक बड़ा सेल बनेगा जिसे सेकेंडरी ओसाइट कहा, और उसके साथ एक छोटा सा सेल बनेगा जिसको हम कहते हैं पोलर बॉडी। पोलर बॉडी इसलिए कहा क्योंकि इसके अंदर साइटोप्लाज्म कम जाता है, इसमें मेन साइटोप्लाज्मिक मटेरियल सारा चला जाता है और यही आगे फिर फर्दर जो ओवम है या मेच्योर एग है उसको इसने बनाना है। सेकेंडरी ओसाइट आगे फिर अरेस्टेड हो जाता है इन मेटाफेज टू, यानी कि एम टू के अंदर मेटाफेज टू जब आएगी, मियोसिस टू में मेटाफेज टू, यहाँ तक इसकी डेवलपमेंट होगी और उसके बाद दोबारा से ये यहाँ पर इनएक्टिव हो जाएगा या इसकी मियोसिस स्टॉप हो जाएगी। जब तक इसे स्पर्म नहीं मिलेगा, जब तक ये फर्टिलाइज नहीं होगा, तब तक इसमें से आगे मियोसिस जो है वो कैरी नहीं हो सकती। तो मेटाफेज टू के आगे अगर स्पर्म मिल जाए, फर्टिलाइज हो जाए, जाइगोट बन जाए, तो फिर ये मेटाफेज टू से आगे चला जाएगा और अपनी जो सेल डिवीजन है उसको कंप्लीट करेगा और एक बड़ा सा सेल बन जाएगा। और उससे भी एक साथ में छोटी सी पोलर बॉडी बनती है जिसे हम कहते हैं, ये सेकंड पोलर बॉडी बनी है। और ये जो जाइगोट बना है ये फिर फर्टिलाइज्ड जाइगोट आगे यूट्रस के अंदर आके इम्प्लांट हो जाएगा। तो इस तरह से Oogenesis होती है। ओगोनियम से प्राइमरी ओसाइट बनेगा, प्राइमरी ओसाइट की मियोसिस होगी पूरी, सेकेंडरी ओसाइट बनेगा, सेकेंडरी ओसाइट की मियोसिस टू होगी। तो ये जब फर्टिलाइज होगा तो ये कंप्लीट अपनी मियोसिस टू कर लेगा और प्रॉपर जाइगोट में चेंज होके या प्रॉपर ओवम में चेंज होगे होके ये यूट्रस के अंदर जाके इम्प्लांट हो जाएगा। और फर्टिलाइजेशन याद रखिएगा, proximal part of uterine tube वहाँ पर होती है, जो ओविडक्ट है उसका बिल्कुल स्टार्टिंग पॉइंट जो नियर the ovary होता है वहाँ पर जाके ये फर्टिलाइजेशन होगी। Then female menstrual cycle, जिसको अभी हमने देखा कॉन्सेप्चुअली, इसके अंदर जो मेन पॉइंट्स हैं वो ये है कि female menstrual cycle actually structural and functional change है reproductive system में। फीमेल का जो reproductive system है उसके अंदर स्ट्रक्चरल चेंज और फंक्शनल चेंज, यानी कि ये जो मेंस्ट्रुअल साइकिल है ये स्टार्ट होता है प्यूबर्टी में, और जब मेंस्ट्रुअल साइकिल स्टार्ट हो जाता है तो ये बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि इसे हम कहते हैं मेनार्ची।
या उस टाइम पीरियड को हम कहेंगे मेनार्च। और तकरीबन 45 टू 50 ईयर की जब फीमेल होती है तो उसमें मेंस्ट्रुअल साइकिल ख़त्म हो जाता है, सीज होता है, फिर नहीं होता, इसे हम कहते हैं मेनोपॉज। और उस फीमेल को मेनोपॉजल फीमेल, यानी कि उसके बाद फिर वो फर्टिलाइजेशन के काबिल नहीं रहती और ना ही वो बच्चा पैदा कर सकती है। तो फीमेल reproductive सिस्टम जो है ये मेनली 28 दिनों का होता है। जैसे हमने कहा कि चांद की तरह पहले से 30 या 28 दिनों तक ये इसके अंदर डिफरेंट चेंजेस आते हैं। नॉर्मली वेरी करता है फीमेल टू फीमेल, 21 से लेके 35 तक हम कह सकते हैं कि तकरीबन एवरेज ये नॉर्मल साइकिल है। अब इस साइकिल में देखें कुछ इवेंट्स होते हैं, जैसे ओवेरियन साइकिल है एक फर्दर, मतलब ओवरी के अंदर कुछ साइक्लिकल एक्टिविटीज़ हो रही हैं, कुछ चेंज आ रहा है। और यूट्राइन साइकिल है, यूट्राइन साइकिल या, यानी कि यूट्रस के अंदर कुछ ख़ास साइक्लिकल चेंज आ रहा है जिसको कलेक्टिवली हम मेंस्ट्रुअल साइकिल कहते हैं। और इसमें स्ट्रक्चरल और हार्मोनल चेंज की बेस पर कुछ ख़ास किस्म के इवेंट्स होते हैं जिनको हम तीन फेजेस में डिवाइड करते हैं। इवेंट्स की बेस पर या मेन साइकिल को आगे फर्दर डिवाइड करें तो दो साइकिल हैं, लेकिन स्ट्रक्चरल चेंज और हार्मोनल चेंज की बेस पर आगे तीन फेजेस हैं further, menstrual phase, proliferative phase और थर्ड पे है सेक्रेटरी फेज। देखिए जो पहले दिन से पाँचवें दिन तक की फेज़ होती है वो होती है मेंस्ट्रुअल फेज़। और इस फेज़ में क्या होता है, ये यूट्रस ने जो भी तैयारी की होती है ये शेड ऑफ होती है, यहाँ से ब्लीडिंग होती है। ये जो इनर वॉल है इसको हम कहते हैं hormone dependent functional layer of endometrium, यानी कि जो कि मेनली वैस्कुलराइज हुई है उस एस्ट्रोजन और प्रोजेस्टेरोन की वजह से जिसने मेनली तैयारी की है, वो मटेरियल सारा जो है वो शेड ऑफ होगा और इसको हम कहेंगे मेंस्ट्रुअल फ्लो। ठीक है, ये जो मेंस्ट्रुअल फ्लो है ये जब होगा तो इसकी वजह से एंडोमेट्रियल लाइनिंग जो है वो सारी शेड ऑफ हो जाएगी। और दूसरी तरफ ओवरी का जो मेनली ओवरी के हार्मोन है वो कम हो जाएंगे, क्योंकि इसके साथ साथ प्रोजेस्टेरोन जो है वो डिजनरेट, वो कार्पस ल्यूटियम डिजनरेट हुआ है और प्रोजेस्टेरोन का लेवल कम हो गया है। लेकिन साथ ही दूसरी तरफ से क्या होगा, दोबारा साइकिल क्योंकि स्टार्ट हो रहा है तो एफएसएच का लेवल दोबारा से राइज करना शुरू हो गया है। ठीक है, तो ये मेनली काम होंगे, एंडोमेट्रियल लाइनिंग शेड ऑफ होगी, मेंस्ट्रुअल फ्लो होगा और ओवेरियन हार्मोन कम हो जाएंगे, लेकिन एफएसएच का लेवल हाई हो जाएगा। Then second है फेज़ प्रोलिफरेटिव फेज़। ये तकरीबन छठे दिन से लेके फोर्टीन्थ डे तक की जो फेज़ है इसको हम कहते हैं प्रोलिफरेटिव फेज़, क्योंकि इसमें प्रोलिफरेशन हो रही है। वो कैसे कि एक तो फोलिकल्स डेवलप हो रहे हैं ओवरी के अंदर, ओवेरियन अगर हम साइकिल की बात करें इन प्रोलिफरेटिव फेज़ में, तो ओवेरियन साइकिल में क्या हो रहा है, फोलिकल्स डेवलप हो रहे हैं, ग्रो कर रहे हैं, प्रॉपर मैच्योर फोलिकल या ग्राफियन फोलिकल इसे हम कहेंगे, वो बन रहे हैं। और उसके साथ साथ एस्ट्रोजन की सक्रीशन हाई हो रही है। एस्ट्रो-, एस्ट्रोजन की सक्रीशन ये करवाएगा मैच्योर फोलिकल, और एस्ट्रोजन की सक्रीशन की वजह से एक तो यूट्रस जो है वो वैस्कुलराइज होगी और दूसरा ये एफएसएच को इनहिबिट करेगा। दैट्स हम, दैट्स वाई हम कहते हैं कि एस्ट्रोजन का एफएसएच के ऊपर नेगेटिव फीडबैक मैकेनिज्म है, नेगेटिव फीडबैक कंट्रोल है, यानी कि एस्ट्रोजन की वजह से एफएसएच कम हो जाता है, जितना एस्ट्रोजन हाई होगा एफएसएच उतना लो हो जाएगा और एलएच इसकी वजह से रिलीज़ होगा। एस्ट्रोजन की वजह से एफएसएच इनहिबिट हुआ लेकिन एलएच सिक्रीट होगा। जब एलएच सिक्रीट होगा डेफिनेट बात है कि यहाँ से जो मैच्योर एग है उसकी ओव्यूलेशन हो जाएगी, वो रिलीज़ हो जाएगा फ्रॉम ओवरी, जिसे हम ओव्यूलेशन कहते हैं। और पीछे जो क्या बनेगा, कार्पस ल्यूटियम की फॉर्मेशन। जब पीछे कार्पस ल्यूटियम की फॉर्मेशन होगी तो डेफिनेटली इसकी वजह से ये कुछ हार्मोन सिक्रीट होगा, जिसे हम क्या कह रहे हैं, प्रोजेस्टेरोन। और ये नेक्स्ट फेज़ में फिर ले जाएगा इस साइकिल को, जिसे हम कहते हैं सिक्रीटरी फेज़। क्योंकि जैसे ही प्रोजेस्टेरोन का लेवल हाई होगा ये यूट्रस की वॉल्स को मज़ीद थिक करेगा, मज़ीद वैस्कुलराइज करेगा और इसकी वजह से ये यूट्रस जो है ये ग्लाइकोजन सिक्रीट करना शुरू कर देगी और ग्लाइकोजन सिक्रीट होके यहीं पे स्टोर हो जाएगा ताकि जो आने वाला फर्टिलाइज्ड एग है अगर फर्टिलाइजेशन हो जाए तो उसको यहाँ पर नरिशमेंट मिल सके। तो ग्लाइकोजन सिक्रीट होगा और अगर फर्टिलाइजेशन नहीं हुई तो ये प्रोजेस्टेरोन का लेवल कम हो जाएगा। क्यों कम होगा? क्योंकि यहाँ पर कार्पस ल्यूटियम डीजनरेट होना शुरू हो गया है। तो ये तीन फेजेस हैं, तीन आप कह सकते हैं इवेंट्स होते हैं मेजर, जो कि ओवेरियन साइकिल और यूट्राइन साइकिल दोनों को कलेक्टिवली मिला के हम कहते हैं इसमें तीन फेजेस हैं। इसके बाद अभी हम देखते हैं नेक्स्ट कि इसका ग्राफ किस तरह से हम बना सकते हैं, graphical representation of menstrual cycle. Okay, तो ये हमारे पास ग्राफ है जो कि मेंस्ट्रुअल साइकिल के अंदर होने वाले तमाम इवेंट्स को रिप्रेजेंट करता है। तो यहाँ पर देखें हमने डेज़ लिखे हैं वन से फाइव, और वन से फाइव जो डेज़ हैं इसमें हम कहते हैं ये मेंस्ट्रुअल फेज़ है, मेंस्ट्रुअल फेज़। और उसके बाद फाइव से फोर्टीन जो है ये प्रोलिफरेटिव फेज़ है, और फोर्टीन से ऑनवर्ड ट्वेंटी फाइव डेज़ ये है सिक्रीटरी फेज़। तो यहाँ पर जो फोर्टीन डेज़ से पहले वाली फेज़ है यानी कि प्रोलिफरेटिव फेज़ वाला हिस्सा, इसे हम कहते हैं pre ovulatory phase, ovulatory फेज, और 14 से आगे क्योंकि ओव्यूलेशन हो जाती है इसलिए हम इसे कहते हैं post ovulatory phase, ovulatory phase. तो यहाँ पर चार किस्म के काम हो रहे हैं। ये यूट्रस के अंदर जो ग्राफ बनेगा यूट्रस की वर्किंग का, हार्मोनल चेंज किस तरह से हो रहे हैं उसका ग्राफ हम देखेंगे, बॉडी का टेम्परेचर फीमेल का ड्यूरिंग मेंस्ट्रुअल साइकिल वो क्या होगा, और ओवरी के अंदर क्या हो रहा है। इन चारों हिस्सों में हम सबसे पहले देखते हैं यूट्राइन वाल के साथ। तो मेंस्ट्रुअल फेज़ में हमने कहा यूट्राइन वाल जो है वो शेड ऑफ होना शुरू हो जाती है। तो देखें पहले पीक पे उसकी वैस्कुलराइजेशन आहिस्ता आहिस्ता नीचे आ गई, तो पाँचवें दिन तक आलमोस्ट सारी शेड ऑफ हो जाती है। और उसके बाद प्रोलिफरेटिव फेज़ में दोबारा से वैस्कुलराइजेशन होना स्टार्ट हो, स्टार्ट हो जाती है, क्योंकि एस्ट्रोजन और प्रोजेस्टेरोन की सक्रीशन यहाँ पर स्टार्ट हो जाएगी, तो इसकी वजह से ये वैस्कुलराइज होती जाएगी अट्ठाईसवें दिन तक। तो इसकी वैस्कुलराइजेशन का ये हमने फेज़ जो ग्राफ बनाया है। और उसके बाद अगर हम हार्मोनल चेंज देखें, हार जो पहली फ़ेज़ है प्री ओव्यूलेटरी फ़ेज़ या फिर मेंस्ट्रुअल फेज़ और प्रोलिफरेटिव फेज़, उसमें हमने कहा था, देखें यहाँ पर जैसे लिखा है कि ओव्यूलेटरी जो हार्मोन है, ओवेरियन हार्मोन सॉरी, एस्ट्रोजन और प्रोजेस्टेरोन, उसकी सक्रीशन सक्रीशन बहुत कम होती है, लेकिन एफएसएच की सक्रीशन कदरे बढ़ बढ़ना स्टार्ट हो जाती है। एफएसएच की सक्रीशन बढ़ेगी तो डेफिनेटली क्या होगा, इसकी वजह से फोलिकल बनेंगे, और जब फोलिकल बनेंगे तो उसके बाद फिर उसके साथ एस्ट्रोजन की सक्रीशन भी बढ़ जाएगी। ये देखें एस्ट्रोजन की सक्रीशन बढ़ गई। फिर जब पोस्ट ओव्यूलेटरी फेज़ होती है, पोस्ट ओव्यूलेटरी फेज़ में हमने कहा सबसे पहले तो ओव्यूलेशन होनी है। ओव्यूलेशन जो है फोर्टीन डे, डे के अंदर, फोर्टीन डे में एलएच का जो लेवल है वो सबसे हाई होगा, पीक पे होगा। उसके बाद एलएच कम होना शुरू हो जाता है, और एलएच की सिक्रीशन के बाद कार्पस ल्यूटियम डेफिनेटली बन जाता है। तो कार्पस ल्यूटियम की फॉर्मेशन के बाद प्रोजेस्टेरोन का लेवल सबसे हाई होगा। तो ये उसका ग्राफ है कि पहले एफएसएच थोड़ा सा हाई जाएगा, बाकी जो एस्ट्रोजन प्रोजेस्टेरोन का ग्राफ है वो नीचे ही बनेगा। एफएसएच की सिक्रीशन के बाद भी रेड ये देखें, साथ ही क्या होना स्टार्ट हो जाएगा, एस्ट्रोजन सिक्रीट होना स्टार्ट हो जाएगा। और फिर एलएच पीक पे होगा 14 डे के ऊपर, एलएच के बाद फिर प्रोजेस्टेरोन जो है वो पीक पे होगा पोस्ट ओव्यूलेटरी फेज़ में। टेम्परेचर की बात करें तो ओव्यूलेशन से पहले बॉडी का टेम्परेचर अगर 36 है तो फीमेल की बॉडी का टेम्परेचर 1 डिग्री बढ़ जाता है, ओव्यूलेशन के बाद 37 हो जाएगा। ये टेम्परेचर की सिचुएशन है। ओवरी के अंदर देखें तो ओव्यूलेशन से पहले डेवलपिंग फोलिकल जो है वो मेच्योर फोलिकल में चेंज हो रहे होते हैं, उसके बाद ओव्यूलेशन आ जाती है। ओव्यूलेशन के बाद जो सिक्रीटरी फेज़ है, फेज़ है या पोस्ट ओव्यूलेटरी फेज़ है, उसमें कार्पस ल्यूटियम पहले तो बनता है, उसके बाद डीजनरेट होना शुरू हो जाता है। तो ये एक ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन थी। इसके बाद अगर हम देखें जो बाज़ दफ़ा प्रेगनेंसी टेस्ट होता है, प्रेगनेंसी टेस्ट, उसमें हमें कैसे पता चलता है कि ये पॉजिटिव है या नेगेटिव है, प्रेगनेंसी है या नहीं। इसके लिए जो एक किट मिलती है मार्केट्स में अवेलेबल होती है, वो यूरिन का सैंपल, सैंपल या ब्लड का सैंपल लेते हैं, तो उसमें से एक हार्मोन जो है वो डिटेक्ट होता है, एच सी जी, उस हार्मोन को हम कहते हैं एच सी जी। अगर ये डिटेक्ट हो जाए तो इसका मतलब है प्रेगनेंसी है, अगर ये डिटेक्ट ना हो तो इसका मतलब प्रेगनेंसी नहीं है। तो ये ट्रोफोब्लास्ट सेल जो है वो जो जाइगोट बन जाता है उसके ट्रोफोब्लास्ट सेल से सक्रीट होता है हार्मोन, और सक्रीट होके तो ये फीमेल की बॉडी में, ब्लड में या यूरिन के अंदर पाया जाएगा, जिससे प्रेगनेंसी को हम डिटेक्ट कर सकते हैं। तो this is all about the female menstrual cycle. Next topic में हम जो लास्ट NMDCAT का टॉपिक है वो पढ़ेंगे, in vitro fertilization and S T Ds, यानी कि सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिजीजेस।